जीवित्पुत्रिका व्रत की कथा। इस व्रत को पुत्रवती स्त्रियां पुत्र की जीवन रक्षा के उद्देश्य से करती हैं। इस व्रत को करने से उन्हें पुत्र शोक नहीं होता। इस व्रत का स्त्री समाज में बड़ा महत्व और सम्मान है। इस व्रत को स्त्रियां निर्जल रहकर करती हैं। 24 घंटे के उपवास के बाद ही व्रत का पारण करती हैं। अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को यह व्रत रखा जाता है। सप्तमी के दिन उड़द की दाल भिगोई जाती है। कुछ लोग उसमें गेहूं भी मिला देते हैं। अष्टमी के दिन प्रातःकाल व्रती स्त्रियां उसमें से कुछ दाने साबुत ही निगल लेती हैं। उसके बाद न कुछ खाती हैं और न ही कुछ पीती हैं। उस दिन उड़द और गेहूं के दान का बड़ा महत्व है। व्रत कथा आरंभ। जीमूतवाहन नामक राजा बड़ा दयालु और धर्मात्मा थे। एक दिन वे पर्वत पर घूमने गए। उस पर्वत पर मल्यवती नामक राजकन्या देव पूजन के लिए आई हुई थी। वहाँ एक दूसरे को देखते ही उनके हृदय में प्रेम हो गया। परस्पर प्रेम दर्शन का यह दृश्य राजकुमारी के भाई ने देखा था। देव पूजन के बाद राजकुमारी अपने भाई के साथ लौट गई। तत्पश्चात जीमूतवाहन तब पर्वत पर भ्रमण कर रहे थे, तब उन्हें भयानक किसी के रोने की आवाज़ आई। वे उस आवाज़ की ओर चल दिए। थोड़ी दूर जाकर उन्होंने देखा कि शंखचूर्ण सांप की माँ रो रही थी। उन्होंने उसे रोने का कारण पूछा तो ज्ञात हुआ कि उनका एकमात्र पुत्र आज गरुड़ के भोजन के लिए जाने वाला है। जीमूतवाहन का हृदय द्रवित हो गया। वे स्वयं गरुड़ के भोजन के लिए नियत स्थान पर जाकर लेट गए। नियत स्थान पर आकर गरुड़ ने जीमूतवाहन पर चोंच से प्रहार किया, किंतु वे शांत स्वभाव से पड़े रहे, हिले तक नहीं। चोंच में जब सांप का स्पर्श न हुआ तो उसने नीचे देखा, जिससे गरुड़ को आश्चर्य हुआ। वह सोचने लगा कि यह कौन पड़ा है। तब गरुड़ ने उसे खाना बंद कर दिया तो जीमूतवाहन ने पूछा, आपने खाना बंद क्यों कर दिया? मेरी नसों में अब भी रक्त प्रवाहित हो रहा है, मेरे शरीर में अभी भी मांस है, लगता है अभी तुम्हारी भूख मिटी नहीं है। गरुड़ जीमूतवाहन को पहचान कर पश्चाताप करने लगा। गरुड़ ने शांत भाव से सोचा, यह तो दूसरे के लिए प्राण दे रहा है और एक मैं हूँ कि प्रतिदिन अपनी भूख मिटाने के लिए दूसरों की जान लेता हूँ। इस प्रकार अनुपात करते हुए गरुड़ ने अपने कलंकित रूप के दर्शन किए।
गरुड़ ने अपने पापों का प्रायश्चित सा करके राजा से वर मांगने को कहा। राजा ने कहा, आज तक आपने जितने सांप मारे हैं उन सबको जीवित करके भविष्य में सांप न खाने की प्रतिज्ञा कीजिए। गरुड़ ने तथास्तु कहकर अपना धर्म निभाया। जब यह घटना घटी तो उसी समय राजकुमारी के पिता और भाई राजा जीमूतवाहन की खोज करते करते वहां आ पहुंचे। उन्होंने राजकन्या का विवाह उससे कर दिया। उस दिन अश्विन कृष्णाष्टमी थी और उसी दिन से यह व्रत इसी तिथि को किया जाता है। इसी संदर्भ में एक दूसरी कथा भी प्रचलित है। महाभारत के युद्ध के पश्चात पांडवों की अनुपस्थिति में कृतवर्मा और कृपाचार्य के साथ अश्वत्थामा ने शिविर में प्रवेश करके सैनिकों को मार डाला। अश्वत्थामा ने सोए हुए द्रौपदी पुत्रों को पांडव समझा और उनके सिर काट लिए। दूसरे दिन अर्जुन ने केशव को सारथी बनाकर अश्वत्थामा का पीछा किया और उसे बंदी बनाया। धर्मराज युधिष्ठिर के आदेश और श्री कृष्ण के परामर्श से सिर की मणि लेकर और केश मूंड कर पुत्र को बंधन से छुड़ा दिया। अश्वत्थामा ने अपने अपमान का बदला लेने के भाव से अमोघ अस्त्र का प्रयोग पांडवों की वंशधरा उत्तरा के गर्भ पर किया। पांडव उस अस्त्र का प्रतिरोध न कर सके। उन्होंने भगवान केशव की शरण पकड़ी। भगवान ने सूक्ष्म रूप से उत्तरा के गर्भ में प्रवेश करके गर्भ की रक्षा की। किंतु जब पुत्र पैदा हुआ तो वह मृतक प्राय था। भगवान ने उसे प्राण दिया। वही पुत्र पांडव वंश का भावी कर्णधार राजा परीक्षित हुआ। परीक्षित को इस प्रकार जीवन दान देने के कारण इस व्रत का जीवित्पुत्रिका नामक नाम पड़ा है। उड़दों का निगलना श्री कृष्ण का सूक्ष्म रूप में उदर का प्रवेश माना जाता है। अतः उस दिन भगवान श्री कृष्ण की पूजा की जाती है।